ओम शान्ती आज दादी प्रकाश मणी जी के अम्रित वचन अर्थाद की अम्रित तुल्य क्लास को श्रवन करेंगी टाइटल है बाहर की बातों से अंतर मुख बनो तब बाबा की आकर्शन में अतींद्रिय सुख की अनुभूती हुगी पहला पॉइंट है सेकेंट में इस देह की स्मृती से परे जा सकते हो अभी अभी बैठे बैठे सेकेंट में इस देह की स्मृती से डिटाच हो गए सभी जो समझते डिटाच हो गए हाथ उपर करें क्योंकि हम राज योग का जो अपने इस योग का अनुभव है वो वास्तव में अनुभव है ही यहां बैठे बैठे उड़कर जावे बाबा के वतन में संदेशिया उड़कर जा सकती है वह तो ट्रांस है हम लोग बुद्धी से अपने फरिष्टों की अव्यक्त दुनिया में बाबा से मिलन मनाने उड़ जाए इस शरीर से अशरीरी न्यारे बन उसी फरिष्टों की दुनिया में लाइट की दुनिया में अव्यक्त बाबा के सामने मिलन मनाएं तो इस जैसा अतिंद्रिय सुख कोई नहीं है यह दिल के अनुभव का गीत वही गा सकते जो इसकी प्रेक्टिस करते और बराबर उस परम आनंद का अनुभव करते कहते है गोपियों को अतिंद्रिय सुख था यह प्रैक्टिकल में हम राजियोगियों के सुख का ही गायन है जितना इस देह से नियारे बन आत्मा निश्य कर और फिर बाबा से मिलन मनाओ तो इस मिलन से बाबा सर्व शक्तियां भर देता जिसको ही तपस्या कहा जाता है यही राजियोग है इसका निरंतर अभ्यास चाहिए भठी चाहिए तो सभी निरंतर अभ्यास ही बन रहे हैं न कहें हाँ जी बाबा दूसरा पॉइंट है हमने देखा है जिनको इस याद का यूग का अनुभव है उनकी बुद्धी सहच ही दुनिया की सर्व बातों से हट जाती है और ऐसी प्रैक्टिस करने वालों की दृष्टी में शक्ति रहती है क्योंकि वृत्ति में एक बाबा ही रहता है न स्वयम को बाबा के साथ कमबाइंड देखते जब तक इस यूग की अनुभूती गहरी नहीं करेंगे तब तक शक्तिया नहीं मिलेंगी जो भी पावर्स है वो इस यूग साधना से मिलती है न इस साधना से माया पर विज़ई बन सकते है है न सभी का अनुभव जिनका अनुभव है कि साधना से हमने माया पर जीत पाई है हाथ उपर करें मुबारक हो तो ज्ञान हमारी पढ़ाई है जिस पढ़ाई को बुद्धी में धारन करना है और जितनी ज्ञान की गहरी पॉइंट्स बुद्धी में धारन होंगी उतना अपने को वर्दानों से भरपूर अनुभव करेंगे क्योंकि यह याद ही हमें वर्दाता बाप से वर्दान दिलाती है इसी से समीप हो जाते है फिर दिल से गीत निकलता बाबा आपको पाकर हमने तो जहन पा लिया ऐसी लगन वाले ही सच्चे आशिक बन माशुक की याद में रहते है मधुबन में आते हो तो यहां दो बाते ही है एक तो ज्यान के गहरे धारना के क्लासिस मिलते या रोज सुभर शाम योग में रहने की प्रेक्टिस करते सभी दिल से मधुबन पहुँच के वापस उस अनुभूती में स्थित हो जाए कि जैसे हम मधुबन में बैठे और भठी कर रहे है और क्लास चल रही है यही प्रेक्टिस दिन भर करते रहो बाबा की याद की प्लेक्टस दिन भर करते रहेंगे न तो मदद भी मिलती है हर घंटे पाँच मिनिट भी साइलेंस की अनुभूती करो तो अनेक बातों पर विजय पाने की शक्ति आएगी जो बाबा कहते माया पर विजय पहनो वो विजय तभी होगी जब ग्यान सहीत योग में रहो फिर माया नहीं आएगी बुधी यहाँ वहाँ नहीं जाएगी मुर्ली ग्यान में पक्का कराती परन्तु सवेरे का योग अशरीरी बनने में बहुत बड़ा बल देता है इसलिए योग में सच मुच यह अनुभव हो जैसे हम इस देह से उड़ जाएं और लगता वतन में बाबा के पास पहुँच गए है सभी सवेरे सवेरे अमरत वेले यह अनुभव करते हैं जो अनुभव करते हैं हातों पर करें च्छा मुबारक हो पर चौथी पॉइंट है निराकारी दुनिया तो परमधाम है लेकिन अव्यक्त वतन, सुक्ष्म वतन यह हमारे संगम की विशेष्टा है उसका हमें हर एक को अनुभव चाहिए जहां से बाबा हमें मिलने आते है तो इसके लिए जितनी जितनी बुद्धी शुद्ध बनेगी बाहर की बातों से अंतरमुखी होगी उतना ही बाबा की आकर्शिन रहेगी सच मुच हमें भगवान की आकर्शन हो रही है ये अनुभव चाहिए है ऐसा अनुभव के भगवान की आकर्शन है हमें जो समझते हैं अनुभव है वे हाजी कहे जैसे कई बार बाबा कहते कि बांधेलियों को बाबा से मिलने की आकर्शन होती कि कहां छुट्टी मिले तो हम बाबा से भगवान से मिलने के लिए भागू जैसे दुख में सिमिरन्ट सब करे वैसे बांधेलियों पर बंधन है तो वो जास्ती याद करती है आप लोग छुटे ले है तो मस्त रहते है अच्छा है मौज है मस्त रहते ये भले अच्छा है लेकिन लगन एक अलग चीज है वह ऐसी लगन होती जो रात को नींद भी उड़ जाती और मन कहता बाबा के पास जाके बाबा से रुरीहान करते रहे कैसे बाबा लाइट के वतन में हमें लाइट रूप में ले जाता खुद भी लाइट रूप बन जाओ तो बाबा लाइट रूप बन आप लोगों से मिलन बनावे यह है रूहानियत की यात्रा यह यहां से special underline करके जाना कि हमें ऐसी रूहानी यात्रा की रूची रख बाबा से मिलन की अनुभूती करनी और करानी है कईयों में योग की बहुत रूची होती है कईयों में नहीं होती रूची है तो योग से सुख मिलेगा अगर रूची कम है तो बाबा के मिलन का सुख अनुभव नहीं होगा जैसे सेवाओं में रूची रखते तो सेवा के साथ साथ मेवा भी खाते रहते हैं सेवा का प्रत्यक्षफल खुशी मिल जाती है न पहले पहले तू इससे कितनी आत्माओं का कल्यान होता है यह अनुभव करते रहते हो न है न समी का अनुभव आतु पर करे जिनका अनुभव है दूसरों को कोर्स कराना माना खुद करना नेक्स्ट बात है सदा बाबा की छत्र छाया के नीचे रहो तो रक्षक बाबा सदा रक्षा करता रहेगा बाबा कहते बच्चे तुम मेरी नजरों में छिप जाओ बाबा की मुर्ली है वो मेरे मीठे मीठे नूरे रतनो यह किसने बोला नूर माना आखे तो हम बाबा के नैनों के नूर है न समझते हैं न सभी हम बाबा के नैनों के नूर है कहें हाँ जी बाबा इससे बड़ा भागे और क्या चाहिए है कोई दुनिया में जो कहे कि हम भगवान के नैनों के नूर है हमें भगवान कहता तुम मेरे नैनों के तारे हो बाबा ने अपनी नजरों में हमें छिपा दिया है बाकी तो दुनिया के खेल है चाहे बिमारी है आना है जाना है सर्विस करो उसमें आंधी भी आती तुफान भी आते यह वह सब होता परन्तु स्थिती स्थिर चाहिए है न हमारी मन के स्थिती स्थिती चाहिए कोई कितना भी मन खराब करे संग में कभी नहीं आना इस एज में सबसे बड़ा दुश्मन है संग संग दोश बुद्धी को बदल देता है सबसे प्यार करो सब फ्रेंड्स है पर्सनल फ्रेंड किसको नहीं बनाओ डबल अंडरलाइन करें ये बार हमारा पर्सनल फ्रेंड के वल एक बाबा हो यह एक अंडरलाइन करो या सभी ने अंडरलाइन जिसने अंडरलाइन किया वो हा अपने रूहों को राहत देने की, ग्यान की रूहानियत में, जितना हमारे अंदर रूहानियत परेगी तो ग्यान की रूरियान करेंगे, सेवा की रूरियान करेंगे, सर्विस के प्लान करेंगे, आपस में जो भी लेंदेन करेंगे, मीटिंग करेंगे, इसी लिए कि उससे को भी यग्य की कारोबार है जो भी कुछ है उनका हल करना है बाकी तो दिल दिलबर को दे दी बाकी दिल में क्या है कोई कहते दिल की लेंदेन करते हमारे दिल की बाते कौन सी होती है जो लेंदेन करे एक बाबा ही तो है न दिल में दिल की बाते यही है वहा मेरा बाबा वहा उन के सिवाए कोई दिल की बाते नहीं है पर्सनल किसी के साथ बैठ कर बाते करना यह दोस्ती नहीं दिल की बाते नहीं है लेकिन संगदोश है कितना क्लियर बोला एक दूसरे के प्रती मन खराब करना यह ऐसी है वह ऐसा है यह गलत है आपस में हलका जरूर हो, जो एक दो को अपनी बात कह सको, अगर मैंने कोई गलती की, तो आप मुझे बड़ी दिल से बोल सकते हो, बेहन, आज तुमने ये गलत किया, वह मैं दिल से स्विकार करती हूँ, लेकिन वह दूसरे को मत सुनाओ न, उसने मन खराब होता है, उससे मन खराब हो जात है, दूसरे को सुनाओंगे, तो दूसरे को नेगेटिव लगेंगे, तो हमें भी तो पता नहीं चलेगा, जब दो के बीच तीसरा, तेरा मेरा करता, तो तीन के बीच टकोरा पड़ता, माना, डिस्यूनिटी होती, आपस में चाहे तीन हो या पांच हो, लेकिन रहना चाहि किये सभी को मिलकर, रात को सोने से पहले, दस मिनिट भी आपस में मिलकर, ओम शांती करके, रुहरियान करके फिर सो जाओ, कहने का भाव है कि आप लोग मन से भी खुश रहो, तन से भी खुश रहो, तुम भी खुश रहो, और तेरे से भी मैं और सब खुश रहे, सेंटर में या जो भी घर में रहते हैं खुश नसीबी का वाताविरन हो आने वाले समझे यहां हम आए तो कितना खुश होके गए किसके भी चहरे से उदासी, ग्रणा, नफरत यह फील नहीं हुआ तब तो मज़ा है न? फिर भी अगर कोई उन्नेस बेस बात हो तो आप लोग अपनी तपस्या से उनको मिठाओ हमारी रूहानी आकर्शन भी एक तपस्या है जो सब को सकाश देगी तो वैसे तो हर कोई रूहानी टीचर है न? है न सबी? एक बाबा ही याद है और कोई याद नहीं तुम ही से उठू, तुम ही से खाओ, तुम ही से बोलू, तुम ही से रास रचाओं एक ही बाबा से ही सब संबंध रखो और उसी के साथ सब करो अगर टीचर के अंदर थोड़ा भी कहां मोह है जिसको आप कहते हैं प्यार है वो प्यार नहीं मोह है नश्ट मोहा स्मृतिरलब्धा उसका नाम है टीचर बस बाबा ही बुद्धी में हूँ तो हमारी बुद्धी में चेक करें केवल एक बाबा ही है दूसरा तो कोई नहीं है बाबा मम्मा की तरह हमें भी सदा नश्ट मोहा रहना है टीचर माना मास्टर ब्रम्हा कितना बड़ा टाइटल दिया वबन्याज अंडरलाइन करें टीचर की जैसे स्थिती होगी वैसे ही वो दूसरों को भी अपने अनुभव से सुनाएगी वसदा एक बाबा में ही लवलीन है तो अपार खुशी है जो सचमुच नश्ट मोहा है उसे बाबा की बहुत मदद रहती है सभी को अनुभव है न बाबा की मदद का कहां जी बाबा अच्छा ओम शंती तो ऐसे अपने अंदर बहुत सारी सुक्ष्मा चेकिंग करनी है सोने से पूर्व कि हम कितना अंतर मुखी रहते हैं कितना बाबा के साथ में हमने संबंध गहरा जोड़ा है मेरा पर्सनल फ्रेंड किया मैंने बाबा को हंड्रेट परसंच बनाया है पूरी तरह से नश्ट मुहा स्मृति लप्ता बने है और बाबा को लेटर में लिखकर या कहकर एकतम हलके होकर अपने मन और बुद्धी को हलका और प्यॉर बना के सोचाएं तो अतिंद्रिय सुख की अनुभूति होगी और ये अंतर मुखे स्थिती से किवल एक बाबा की तरफ आकर्शन रहेगा चांग, कल सुब मिलेंगे अम रत्वेला लाइव चार बजे योग, भोग, पानी चार्जिंग और मुरली के लिए और रत्री कलास में असे ही पने नुभ चे चांग, शुब रत्री, ओम, शन्ती